हेलो एंड welcome. आज इस वीडियो के थ्रू हम जानने वाले हैं आखिर एक आईएएस अधिकारी की सैलरीज, पावर्स और फैसिलिटीज़ क्या-क्या होती हैं। देश के सर्वोच्च सेवा आईएएस को कितनी सैलरी मिलती होगी, क्या-क्या सुविधाएँ मिलती है, यह एक कौतूहल का प्रश्न है। हर युवा इसे जानना चाहता है। निसंदेह इसके बारे में जानना भी चाहिए, क्योंकि आईएएस अधिकारी बनना आसान नहीं है। यह एक बड़े सपने के सच होने जैसा है। आखिर हो भी क्यों ना। किसी भी सरकारी नौकरी में भारतीय प्रशासनिक सेवा सर्वोच्च और सबसे प्रतिष्ठित नौकरी है। आईएएस का पद न केवल प्रतिष्ठा देता है, बल्कि भरपूर रुतबे के साथ वेतन भी इस पदधारी को मिलता है। भारतीय संविधान एक आईएएस को प्राप्त अधिकार के साथ शक्तियां तो प्रदान करता ही है। आइए अब हम जानते हैं कि एक आईएएस ऑफिसर को क्या-क्या पावर्स यानी शक्तियां दी जाती हैं। एक आईएएस ऑफिसर को बहुत ही ज़्यादा अधिकार दिए जाते हैं। वह एक तरह से सरकार और जनता के बीच का बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी है। कई सारे सरकारी कर्मचारी और अधिकारी किसी न किसी आईएएस ऑफिसर के अंडर में काम करते हैं। उन सभी अधिकारियों को नियंत्रित आईएएस ऑफिसर ही करता है। कई सारे कॉन्ट्रैक्ट को आईएएस ऑफिसर ही स्वीकृति प्रदान करते हैं। सरकार के विभिन्न विकास कार्यक्रम की देखरेख आईएएस ऑफिसर ही करता है। आईएएस ऑफिसर की ही कई विकास कार्यक्रमों के लिए फंड स्वीकृति देता है। आईएएस ऑफिसर यह भी सुनिश्चित करता है कि उसके प्रभाव क्षेत्र में आने वाले विभिन्न सरकारी कर्मचारी और अधिकारी भ्रष्टाचार नहीं कर रहे हैं। आईएएस ऑफिसर को अपने अधीन विभिन्न कर्मचारियों पर अनुशासनात्मक कार्यवाही करने का अधिकार है। आईएएस ऑफिसर जहां कहीं भी जाता है, सारे लोग उनके आगे पीछे करने लगते हैं। कॉन्ट्रैक्टर से लेकर बड़े-बड़े अधिकारी उनके आगे पीछे इसलिए करते रहते हैं क्योंकि उन्हें इस बात का डर लगता है कि कहीं यह आईएएस ऑफिसर उनके विरुद्ध का कोई कार्यवाही न कर दे। बड़े-बड़े नेता से लेकर गांव के मुखिया तक आईएएस ऑफिसर को जानते हैं, उन्हें सम्मान देते हैं और उनके संपर्क में रहते हैं। सभी बड़े आयोजनों, फंक्शन और पार्टियों में आईएएस ऑफिसर को बुलाया जाता है और उन्हें सम्मान से स्वागत किया जाता है। आईएएस की सहमति से ही बड़े-बड़े कामों पर स्वीकृति मिलती है। अगर आईएएस ऑफिसर चाहे तो कोई भी प्रोजेक्ट रुकवा सकता है, अगर प्रोजेक्ट सही नहीं लग रहा है तो। गांव और शहरों के ज़मीन के लेन देन से लेकर जाति प्रमाण पत्र बनवाने का काम भी आईएएस ऑफिसर के हस्ताक्षर से ही संभव हो पाता है। ये अब बात करते हैं एक आईएएस ऑफिसर को दी जाने वाली सुविधाओं के विषय में। आईएएस ऑफिसर को जिम्मेदारी के साथ साथ अच्छा पारिश्रमिक और तमाम तरह की अन्य सुविधाएं मिलती है, जिनसे आपका परिचय कराते हैं। तैनात होने वाले राज्य के राजधानी में वीवीआईपी प्रतिबंधित क्षेत्र में आईएएस अधिकारियों को एक डुप्लेक्स बंगला दिया जाता है। अन्य जिला या आयुक्त या मुख्यालय में पोस्टिंग होने के बावजूद भी निरपेक्ष रूप से उनके द्वारा यह लाभ प्राप्त किया जाता है। राज्य की राजधानी में आवास होने के अलावा जिस जिले या मुख्यालय में आईएएस अधिकारी की पोस्टिंग होती है, वहां उन्हें सर्विस क्वार्टर प्रदान किया जाता है। आईएएस अधिकारी को आधिकारिक आवास या सर्विस क्वार्टर के प्रतिदिन के कार्यों की देखरेख करने हेतु घरेलू स्टाफ प्रदान किए जाते हैं।
एक आईएएस अधिकारी को किसी प्रायोजन हेतु आवाजाही के लिए कम से कम एक एवं अधिकतम तीन सरकारी वाहन चालक सहित आवंटित किए जाते हैं। पूर्व में सभी वाहन नीली प्रकाश बत्ती से लैस होती थी, परंतु अब बत्ती हटने के प्रावधान के तहत इस व्यवस्था में परिवर्तन किया गया है। आईएएस अधिकारी को आवंटित किए गए वाहन के ईंधन एवं रख रखाव के मूल्य का वहन सरकार द्वारा किया जाता है। आईएएस अधिकारी एवं उनके परिवारों को कड़ी सुरक्षा प्रदान की जाती है। सामान्यतः राज्य मुख्यालय में नियुक्त आईएएस अधिकारी को तीन होमगार्ड एवं दो बॉडीगार्ड आवंटित किए जाते हैं। उनके जीवन के लिए खतरा होने की स्थिति में उनकी सुरक्षा के लिए एसटीएफ कमांडो भी तैनात किया जा सकता है। जिला मजिस्ट्रेट या आयुक्त के पद पर तैनात होने की स्थिति में आईएएस अधिकारी के लिए पूरा पुलिस बल उनके अंतर्गत होता है और वे ज़रूरत पड़ने पर अपनी सुरक्षा कवर अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं। निजी उपक्रम के कर्मचारियों के विपरीत आईएएस अधिकारी को आम घरेलू सेवाओं के लिए भुगतान नहीं करना पड़ता है। उदाहरण के लिए उनके कार्यालय आवास के लिए बिजली या तो पूरी तरह मुफ्त होती है या बहुत ही अधिक सब्सिडी पर उपलब्ध कराया जाता है। इसी तरह उन्हें मुफ्त टॉक टाइम, एसएमएस और इंटरनेट सेवाओं के साथ तीन बीएसएनएल सिम कार्ड आवंटित किए जाते हैं। साथ ही उनको मुफ्त बीएसएनएल लैंडलाइन कनेक्शन एवं एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन उपलब्ध कराया जाता है। यात्रा आधिकारिक एवं अनाधिकारिक यात्राओं के लिए आईएएस अधिकारी सर्किट हाउस, सरकारी बंगले या अलग-अलग राज्यों के विश्राम गृहों में रियायती दरों पर आवास सुविधा का लाभ उठाते हैं। देश के राजधानी दिल्ली के किसी भी तरह के यात्रा पर आईएएस अधिकारी को संबंधित राज्य भवन में सभी सुविधाओं के साथ ठहरने की व्यवस्था होती है। एक अन्य सुविधा का आनंद जो एक आईएएस अधिकारी उठाता है वह है दो से चार वर्षों का अध्ययन अवकाश। इसके अंतर्गत आईएएस अधिकारी किसी प्रतिष्ठित विदेशी विश्वविद्यालय में अध्ययन करने के लिए चार साल का अवकाश ले सकता है, जिसके खर्च का वहन सरकार द्वारा किया जाता है। आइए अब बात करते हैं आईएएस अधिकारी को मिलने वाली अन्य सुविधाओं की। आईएएस अधिकारी कई अन्य सुविधाओं का जैसे पीएफ, ग्रेच्युटी, स्वास्थ्य सेवाओं, जीवन भर पेंशन और कई अन्य सेवानिवृत्त लाभ के रूप में आनंद उठाते हैं। अब बात करते हैं उनके अनाधिकारिक लाइफ की लाभ की। इसके अलावा भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को जिला या उनके अधिकार क्षेत्र में अंतर्गत आयोजित सभी प्रमुख कार्यक्रमों में आमंत्रित किया जाता है। अब बात करते हैं एक आईएएस ऑफिसर को मिलने वाली सैलरी के विषय में। आईएएस की मासिक प्रारंभिक परिलब्धियां तकरीबन एक लाख के आसपास होती है। यह अलग बात है कि इतनी शक्तियों और अधिकारों के बावजूद एक आईएएस को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के मैनेजर की तुलना में कम सैलरी मिलती है, लेकिन अब सातवें वेतन आयोग के बाद एक आईएएस को मिलने वाली सैलरी में भारी बढ़ोतरी की जा रही है। प्रस्ताव है कि उन्हें इतना वेतन तो दिया जाए जो निजी क्षेत्र के मैनेजरों को मिलने वाले वेतन से अधिक हो। आइए जानते हैं नए वेतनमान के बाद एक आईएएस को कितनी सैलरी मिलेगी। वेतन के बारे में विस्तृत जानकारी इस टेबल से समझी जा सकती है।
इस तरह हम कह सकते हैं आईएएस ऑफिसर सचमुच में एक पावरफुल सरकारी अधिकारी है। आईएएस ऑफिसर बनने का सपना लाखों लोग हर एक साल पालते हैं, लेकिन सफलता सिर्फ कुछ को ही मिल पाती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और आगे ऐसे ही वीडियोज़ और अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.